हेलो दोस्तों, Lajwab Rasoi में आप सभी का स्वागत है। आज Lajwab Rasoi में बन रहा है चना का साग। इसके लिए सबसे पहले मैं पहुंची हूं अपने किचन गार्डन में। यहां से मैं चने के साग को तोड़ूंगी, जो कि मैंने अपने यहाँ कूलर की टंकी में लगा रखा है और इत, इसमें इतना सफिशिएंट हो जाता है कि एक टाइम के लिए सभी के लिए हो जाता है। तो दोस्तों इस तरह आप लोग भी अपने यहाँ किचन गार्डन बना सकते हो। इसमें देखिए ये टमाटर का भी एक पौधा लगा हुआ है, इसमें भी टमाटर लगने वाले हैं। और इस तरह से ये चना का साग खोटा जाता है। यहाँ पे ये अजवाइन का पौधा है, हरी अजवाइन, और ये बैगन लगे हुए हैं मेरे यहाँ। इसके साथ ही मेरे किचन गार्डन में करेला का भी पौधा लगा है, उसमें भी करेले होते हैं, और करी के पत्ता का पेड़ लगा हुआ है। तो इस तरह आप लोग भी अपनी छत पर एक छोटा मोटा किचन गार्डन तैयार कर सकते हो। तो यहाँ से ये चने का साग मैं पूरा खोट लेती हूँ और इसके बाद नीचे जाकर इसको काटेंगे। तो दोस्तों इसको हंसिया से काटा जा रहा है और हंसिया से तो मुझे काटना नहीं आता, तो ये जो चना का साग है मेरी मम्मी जी काट रही हैं और इससे बहुत ही बारीक कटता है। चाकू से काटने में ये इतना बारीक नहीं कटता है जितना हंसिया से काटने में कटता है। और जब चना का साग जितना बारीक कटा होता है उतना ही ये टेस्टी बनता है। और दोस्तों चूँकि इसको मैंने अपने यहाँ से तोड़ा है तो इसमें डंठल बिल्कुल भी नहीं है। आप जब मार्केट से ख़रीद के लाते हो तो उसमें बहुत सारा डंठल भी निकलता है, उसको आपको तोड़ के अलग निकालना होगा क्योंकि वो टाइट होता है और उससे सब्जी अच्छी नहीं बनती है। तो देखिए कितना बारीक कटा हुआ है चना का साग। तो अब ये चना का साग पूरा कट गया है और इसको हम अच्छी तरह से धुल लेंगे, जिससे कि इसमें जो थोड़ी बहुत मिट्टी वगैरह आ गई हो तो वो साफ़ हो जाए। तो दोस्तों इसको हमने साफ़ कर लिया है, इसको एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। और इस तरह से दोस्तों जैसे मैं बना रही हूँ, अगर आप बनाएंगे तो आपका चना का साग बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और लाजवाब बनेगा। ये यूपी में इसी तरह से बनाया जाता है। और इसमें हम लोग दाल का प्रयोग करेंगे। इसमें उड़द की दाल ले रहे हैं और कहीं कहीं चना की दाल भी ली जाती है। तो दोस्तों अब गैस की ओर चलते हैं। गैस को ऑन कर दिया है और इसमें हमने आधा लीटर पानी डाल दिया है। इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे। जब पानी थोड़ा गर्म हो जाएगा तो इसमें जो धुला हुआ चना का साग है और जो उड़द की दाल है, मैंने आधी कटोरी उड़द की दाल ली है, उसको साफ करके अच्छे से धुल लिया है। और धुलने के बाद अब इसको, ये पानी भी मेरा गर्म हो चुका है, तो अब ये दाल हम इसी पानी में डाल देंगे। और दोस्तों इसको डालने के बाद जो चना का साग हमने धुल के रखा था अब इसको डाल देंगे।
और इसमें अब हम डालेंगे नमक। आपको अगर चना की दाल पसंद हो तो इसमें आप चना की दाल डाल सकते हो, मूंग की दाल पसंद हो तो मूंग की दाल डाल सकते हो। ये आपकी चॉइस पर डिपेंड करता है कि आप इसमें क्या डालना पसंद करेंगे। मुझे उड़द की दाल पसंद है तो मैंने इसमें उड़द की दाल डाली है। अब इसको हम थोड़ी देर पकने देंगे और नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। तो इसमें हमने नमक डाल दिया है। अब इसको हम ढक के रख देंगे थोड़ी देर, करीब दस मिनट तक इसको हम पकने देंगे, क्योंकि ये जितना अच्छे से पकता है उतने ही ज़्यादा इसमें स्वाद आता है। तो इसमें हम इसको पहले एक बार मिला देते हैं जिससे कि नमक पूरे में अच्छे से मिल जाए। और फिर प्लेट ढक के मैंने इसको पका दिया है। तो देखिए करीब दस मिनट हो गया है। अब इसको हम देख लेते हैं कि ये जो दाल इसमें पड़ी हुई है और ये जो chana ka saag है ये पका है कि नहीं। तो इसको हम थोड़ा सा चला लेंगे और चलाकर देख लेंगे। तो ये दोस्तों लगभग पक चुका है। अब इसमें हम मिलाएंगे बेसन का घोल, और इसमें मक्का के आटे का भी घोल मिलाया जाता है, जुंडी के आटे का भी घोल, आप जो भी पसंद करें। तो यहाँ पर मैं बेसन का घोल बना रही हूँ और इस घोल को आपको अच्छे से बनाना है जिससे कि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रहे, गुठली ना रहे। इनको अच्छे से चलाकर आपको घोल तैयार करना है। तो अब ये जो मैंने घोल बनाया है इसको मैं इसी सब्जी में डाल दूंगी और थोड़ा थोड़ा करके डालूंगी, जिससे कि ये भी देख लूंगी साथ में कि ये ज़्यादा तो नहीं हो रहा। तो अभी इसमें और थोड़ा सा ये घोल पड़ जाएगा। तो ये हम इसमें और थोड़ा सा घोल डाल देते हैं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा से तैयार हो रहा है। और ये जो घोल है इसको मिलाने से क्या होता है, जो दाल और chana ka saag होता है ये एक साथ मिक्स हो जाता है, बाइंडिंग हो जाती है बहुत अच्छे से। और जब इसकी बाइंडिंग अच्छे से होती है तो इसमें जो टेस्ट होता है वो भी बहुत ही प्यारा आता है। और अगर आप ये घोल नहीं लगाओगे तो दाल और जो chana ka saag है वो अलग अलग रहेगा। तो इस तरह से देखिए अब इसको हम थोड़ी देर और पकाएंगे, करीब पाँच से छः मिनट तक इसको हम पकाएंगे। और जब ये अच्छे से पक जाएगा तो इसमें फिर हम लगाएंगे छौंका, और वो छौंका बहुत ही ज़्यादा मतलब उसका जो फ्लेवर होता है ना बहुत अच्छा होता है जब हम इसमें छौंका लगा देते हैं। तो ये देखिए पूरा अच्छे से मिक्स हो गया है। इसको थोड़ी देर हम ऐसे चलाएंगे जब तक ये पकने नहीं लगेगा, क्योंकि अगर अभी हम नहीं चलाएंगे तो तली में ये लग जाएगा। और जब ये पकने लगेगा तो इसको थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देंगे पकने के लिए। तो देखिए अब ये अच्छे से पकने लगा है ना, तो इसको हम थोड़ी देर ऐसे ही पकने देंगे। और पाँच मिनट बाद देखिए दोस्तों अब ये और अच्छे से पक गया है। देखिए chana ka saag है, कढ़ी है, इसको आप जितना ज़्यादा पकाते हो उतना ही ज़्यादा इसमें टेस्ट आता है। तो ये पूरी तरह से पककर तैयार हो गया है।
और अब चलो इसमें हम छौंका लगा देते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक पैन गैस में चढ़ाएंगे। इसके बाद इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। इस तेल को गर्म होने देंगे और फिर इसके बाद इसमें हम लहसुन डालेंगे। लहसुन को अच्छी तरह से भून लेंगे। और आपको दोस्तों अगर अदरक पसंद हो तो इसमें अदरक भी भून कर डाल सकते हो, ठीक है। यहाँ पर मैं लहसुन और मिर्च का छौंक लगा रही हूँ। आप लोग इसमें खड़ा लाल मिर्च भी डाल सकते हो। यहाँ मैंने हरी मिर्च का यूज किया है, तो ये हरी मिर्च डाल दिया। और इसमें अब हम डालेंगे हींग। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा होता है और इससे जो टेस्ट होता है और चार गुना बढ़ जाता है। तो ये मैंने इसमें हींग डाल दी और अब इसको हम ये जो छौंका है अपनी सब्जी में ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो इस तरह से जो chana ka saag है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर रेडी हो गया है। अब आप इस चने के साग को मक्के की रोटी के साथ में या जुंडी की रोटी के साथ में या फिर नॉर्मल रोटी के साथ में खाइए, साथ में चना के साग के साथ चावल खाइए, बहुत ही ज़्यादा प्यारा टेस्ट इसका आएगा। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट्स में बताइएगा, साथ में वीडियो को लाइक कीजिएगा। Thank you.